हेलो एवरीवन, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कि आप सभी भी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं प्रेगनेंसी के आठवें महीने की। प्रेगनेंसी के आठवें महीने में गर्भवती महिलाओं को किन किन नियमों का पालन करना होगा, कौन सी सावधानियां बरतनी है, कौन सी बातें ज़्यादा याद रखनी है और गर्भ में बच्चे का विकास कितना लगभग हो चुका होता है। आज हम इस वीडियो में प्रेगनेंसी के आठवें महीने में क्या क्या होता है और बच्चे के साथ कौन कौन सी चीज़ें होती हैं, अंदर बच्चा क्या क्या महसूस कर सकता है, बच्चे का विकास के बारे में, आपके शरीर में जो चेंजेस आते हैं उनके बारे में सब कुछ विस्तार से समझेंगे। बस आपको एक ही काम करना है कि इस वीडियो को एंड तक पूरा वॉच करना है। चलिए शुरू करते हैं। लेकिन अभी तक आपने हमारे पेज को फॉलो नहीं किया है या फिर चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल नोटिफिकेशन कॉल पर ज़रूर दबा लें अगर इसी तरह की और वीडियोस देखना चाहती हैं प्रेगनेंसी से रिलेटेड तो। और हाँ, इस वीडियो को लाइक अवश्य कीजिएगा। गाइस, प्रेगनेंसी का आठवां महीना वाकई में बहुत ही ज़्यादा खास होता है। यह खुशियों का एहसास से भरा होता है क्योंकि अब आपकी डिलीवरी नज़दीक है। घर के अभी जो भी लोग होते हैं वो नन्हे मेहमान की तैयारी में लग जाते हैं क्योंकि अब आपकी डिलीवरी का टाइम नज़दीक है, है ना। तो इस वजह से आपकी बॉडी में काफ़ी चेंजेस आते हैं। प्रेगनेंसी के इस स्टेज में आपको अपने खान पान का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। आपको एक हेल्दी बैलेंस डाइट तो लेनी है, हल्का हल्का कुछ ना कुछ ज़रूर खाते रहना चाहिए। आपका खान पान और दैनिक जीवन की गतिविधियां किसी न किसी तरह से आपके शिशु को प्रभावित करती हैं, इसलिए आपको बाहर की चीज़ें नहीं खानी है, ज़्यादा ऑयली मसालेदार तीखा नहीं खाना है क्योंकि जैसा आप खाएंगी बच्चे के साथ वैसा ही होगा। अगर आप बहुत ज़्यादा स्पाइसी खाएंगी तो बच्चे को अंदर दिक्कत होगी, आप हेल्दी खाएंगी तो बच्चा एकदम हेल्दी, एकदम बच्चा हेल्दी तो होगा ही, साथ ही वो अच्छा फील करेगा, ठीक है। इसलिए आपको अच्छा खाना है, हेल्दी खाना है और हल्का हल्का खाते रहना है क्योंकि अब आपकी डिलीवरी नज़दीक है, इसलिए आपको खान पान का ध्यान रखना है। प्रेगनेंसी के आठवें महीने में आप कैसा महसूस करेंगे, चलिए आपको बताते हैं कि कौन कौन से आपकी बॉडी में चेंजेस नजर आ सकते हैं। प्रेगनेंसी का जो आठवां महीना होता है ना, उसमें सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि आपको पेट में दर्द की समस्या हो सकती है, गर्मी महसूस हो सकती है, चिड़चिड़ापन जैसा लग सकता है और जल्दी जल्दी यूरिन आने की समस्या भी आपको हो सकती है। कभी कभार क्या होता है कि पेशाब जो होती है, जो यूरिन होती है वो लीक भी हो सकती है क्योंकि अब बच्चे का सिर नीचे आ रहा है जिसकी वजह से आ भी चुका होता है आठवें महीने में, बच्चा का नीचे सिर कर लेता है तो बार बार यूरिन लीक भी हो जाती है, ठीक है। आपके बेबी बम्प का आकार बड़ा हो जाता है, शरीर में और खास करके हाथ पैरों में स्वेलिंग भी आपको देखने को मिल सकती है, सीने में जलन हो सकती है, आपको नींद ना आने की समस्या हो सकती है आठवें महीने में, ठीक है। शिशु और गर्भाशय का जो आकार बढ़ता है जिस वजह से आपको सांस लेने में परेशानी भी हो सकती है। तो बात करते हैं अगर आपको किसी भी चीज़ की कोई भी दिक्कत हो रही है या फिर आपको अनकंफर्टेबल लग रहा है तो आप ऐसे में डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। तो आइए अब आपको ये भी बताते हैं कि आखिर शिशु का जो विकास है वो लगभग कितना हो चुका होता है। तो प्रेगनेंसी के आठवें महीने में जो बच्चा होता है ना वो काफ़ी विकसित हो चुका होता है। सिर पर बाल उगाते हैं, शिशु अपनी आंखों को खोल बंद कर सकता है। इस महीने में शिशु के फेफड़े अभी आखिरी स्टेज में होते हैं, ठीक है। शिशु की पलकें और आंखें पूरी तरह से विकसित हो जाती हैं गाइस। और इस महीने के अंत तक शिशु की लंबाई लगभग बारह से चौदह इंच होती है। घर में जो बच्चा होता है वो काफ़ी एक्टिव भी होता है, काफ़ी बच्चे की मूवमेंट भी फील होती है, स्ट्रॉन्ग मूवमेंट फील होती है। हालांकि बच्चा पूरी तरह से पहले जैसी मूवमेंट नहीं कर पाता क्योंकि स्पेस कम बचता है। शिशु का वजन हजार ग्राम से पंद्रह सौ ग्राम तक हो सकता है।
एक।
कभी कभी वजन इससे ज्यादा या कम भी हो सकता है। ये सिर्फ एक अनुमानित वजन होता है, ठीक है, जिससे हम गैस कर सकते हैं, अनुमान लगा सकते हैं। तो यही सारी चीजें आपको ध्यान में रखनी है। अगर आपका बच्चा आपको लगे कि पहले जैसी मूवमेंट नहीं कर रहा, बिल्कुल स्लो मूवमेंट है, आपको अच्छे से फील भी नहीं हो रही है, तो ऐसे में तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट करें। टेंशन बिल्कुल भी ना लीजिए क्योंकि अब आपकी डिलीवरी का टाइम नज़दीक है। अगर बच्चा मूवमेंट अच्छे से कर रहा है, आपको फील होती है मूवमेंट, तो घबराने की, चिंता करने की जरूरत नहीं है। अगर आठवें महीने में ही डिलीवरी वाले लक्षण दिखाई देते हैं तो तुरंत हॉस्पिटल जाएं, बिल्कुल देरी ना करें।